गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे एक कविता जो कि आपकी हिंदी पाठ्य पुस्तक उड़ान से है। पा और कौन सा पाठ है? पाठ ग्यारह है और कवि, कविता का क्या नाम है? थोड़ी धरती पाऊँ। यह कविता सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी द्वारा रचित है। इस कविता के माध्यम से कवि हमें बताना चाहते हैं कि हमें अधिक से अधिक पेड़ पेड़ और पौधे लगाने चाहिए, क्योंकि पेड़ पौधे हमारे जीवन के लिए बहुत लाभदायक है। इस कविता के माध्यम से कवि पर्यावरण को बचाने के लिए भी कह रहे हैं। तो चलिए आज अब हम इसका फ़र्स्ट पैराग्राफ पढ़ते हैं। बहुत दिनों से सोच रहा था, थोड़ी धरती पाऊँ, उस धरती में बाग बगीचे जो हो सके लगाऊँ। मतलब कवि कह रहे हैं, इन चार पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि मैं बहुत दिनों से सोच रहा हूँ कि मुझे थोड़ी सी ज़मीन मिल जाए और मिल जाए, थोड़ी धरती मिल जाए और उस धरती पर मैं बाग बगीचे लगाऊँ, अर्थात उस धरती पर मैं पेड़ पौधे लगाऊँ। अब दूसरा पैराग्राफ है, खिले फूल फल चिड़िया बोले, प्यारी खुशबू डोले, ताजी हवा जलाशय में अपना हर अंग भिगोले। मतलब जिनसे उन पेड़ पौधों पर फल और फूल खिले और पक्षी बोलेंगे, चिड़िया अपनी मधुर मधुर वाणी से गाएँगी और चारों तरफ़ सुगंध, चारों तरफ़ खुशबू बिखर जाएगी। बगीचे में एक जलाशय मतलब एक तालाब भी हो जिसमें ताजी हवा अपना अंग भिगोकर मतलब ताजी हवा वहाँ से गुजरे और ठंडी हो जाए, अर्थात उस तालाब से जब हवा गुजरेगी तो वह और भी ठंडी हो जाएगी। अब हम थर्ड पढ़ते हैं। लेकिन एक इंच धरती भी कहीं नहीं मिल पाई, एक पेड़ भी नहीं कहे जो मुझको अपना भाई। इस पंक्ति में कवि कहते हैं कि लेकिन मुझे एक इंच धरती भी कहीं नहीं मिल पाई है, अर्थात कवि को कहीं भी साफ़ वातावरण नहीं मिला है, पर्यावरण नहीं मिला है, जहाँ कवि अपने सपनों को पूरा कर पाए और जहाँ पर वो बाग बगीचे लगा सकें। कहीं पर उनको ऐसा साफ़ स्थान नहीं मिला है जहाँ पर वो एक पेड़ लगाए, लगा सकें और कवि को अपना मतलब पेड़ पौधों को अपना भाई कह सकें मतलब ये कह सकें कि ये पेड़ पौधा मैंने लगाया है। फोर्थ पैराग्राफ है, हो सकता है पास तुम्हारे अपनी कुछ धरती हो, फूल फलों से लदे बगीचे और अपनी धरती हो। अब कवि कह रहे हैं, संभव है, हो सकता है कि आपके पास अपनी ज़मीन हो, फल फूल से लदे बाग बगीचे हों, या आपके पास अपनी खाली जगह हो। हो सकता है थोड़ी फूल वाली खुशबू वाली ज़मीन हो, आपके पास हो सकती है, लेकिन उनको कहीं नहीं मिल पाई।
कहीं नहीं मिल पाए। अब कह रहे हैं, हो सकता है कहीं शांत चौपाए घूम रहे हों, हो सकता है कहीं सहन में पक्षी झूम रहे हों। वो कह रहे हैं, हो सकता है वहाँ आँगन में मतलब चौपाए में, शांत में, कहीं पशु पक्षी घूम रहे हों, गाते और चहचहाते नज़र आए, पर पक्षी झूम रहे हों। ओके? अब सिक्स्थ है इसका। तो विनती है वही, विनती है यही, कहीं मत इस दुनिया को खोना, पेड़ों को मत कटने देना, पेड़ों मत चिड़ियाओं को रोना। कि अगर आपके पास अपनी ज़मीन है, साफ़ वातावरण है तो उसको कभी खराब मत होने देना मतलब कभी पेड़ पौधों को नहीं काटना और पेड़ों को कभी मत काटना और मत चिड़ियाओं को रोने देना। मतलब अगर पेड़ पौधे कट जाएँगी तो चिड़ियाएँ किस पर बैठेंगी? तो चिड़ियाओं को भी नहीं रोने देना। अब कवि कह रहे हैं एक एक पत्ती पर हम सब के सपने सोते हैं, शाखा कटने पर वे भोले शीशों सा रोते हैं। कवि कह रहे हैं कि पेड़ों की एक एक पत्ती हमारे हमारे लिए बहुत मूल्यवान है, क्योंकि वो हमारे सपनों को आधार देते हैं। जब पेड़ों की शाखाएँ कटती हैं तो पेड़ पौधे भी छोटे बच्चों की तरह रोते हैं। अब आगे कवि कह रहे हैं, पेड़ों के संग बढ़ना सीखो, पेड़ों के संग खिलना, पेड़ों के संग संग इतराना, पेड़ों के संग हिलना। अब कवि कह रहे हैं, इसलिए हमें अपने जीवन में पेड़ों को महत्व, पेड़ों के महत्व को समझना चाहिए। हर, हरे पेड़, पेड़ों की तरह खिलना मतलब पेड़ों की तरह हमें खिलना चाहिए, पेड़ों की तरह बढ़ना चाहिए मतलब पेड़ों को अपने जीवन का एक हिस्सा बना लेना चाहिए। मतलब पेड़ पौधे लगाते रहना चाहिए, उनकी देखभाल करते रहना चाहिए, उनको पानी देते रहना चाहिए समय समय पर हमें गुड़ाई करनी चाहिए, ठीक है? तो मतलब पेड़ों को हमें अपना एक हिस्सा बना लेना चाहिए। बच्चे और पेड़ दुनिया को हरा भरा रखते हैं, नहीं समझते जो दुष्कर्म, वो क्या दुष्कर्म का वे फल चखते हैं। कवि कहते हैं कि इस संसार में हरियाली और खुशहाली के आधार पेड़ और बच्चे हैं, जो इस बात को, इस बात को नहीं समझते उनको पछताना पड़ता है। मतलब जो इस बात को नहीं समझते हैं कि बच्चे और पेड़ हमारे लिए कितना, कि जो हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण, हमारा, हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है, तो वो बाद में पछताते हैं। अब लास्ट पैराग्राफ में कवि कह रहे हैं, आज सभ्यता वैशी बन पेड़ों को काट रही है, जहर फेफड़ों के भर हम सबको बांट रही है। इस लास्ट उसमें कह रहे हैं, कवि कह रहे हैं, इस समय में लोगों ने शहरीकरण करने के लिए पेड़ों को अपना दुश्मन बना लिया। मतलब जगह जगह उन लोगों ने फ्लैट्स बना लिए हैं, जगह जगह उन्होंने घर बना लिए हैं, जगह जगह उन लोगों ने फैक्ट्रीज लगा ली हैं, दुकानें बना ली हैं, मॉल बना लिए हैं, मतलब शहरीकरण कर दिया है।
और पेड़ों को अपना दुश्मन बना लिया मतलब पेड़ ही काट दिए उन लोगों ने। हवा जहरीली हो रही है। अब पेड़ जब कट गए हैं तो हवा जहरीली हो गई है, मनुष्य बीमार हो रहे हैं मतलब ऑक्सीजन कम हो रही है है ना? तो जहर फेफड़ों में में भरकर हम सबको बांट रही है मतलब हम ऑक्सीजन बहुत कम ले रहे हैं, जिससे कि हमारे फेफड़े खराब होने की, हमारी सेहत खराब होने की संभावना रहती है। तो बच्चों, हमने जाना इस कविता के माध्यम से कि हमें पेड़ पौधों को नहीं काटना चाहिए। अगर हम अपने पर्यावरण को हरा भरा देखना चाहते हैं तो हमें अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए। Okay, thank you.